नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace garden चैनल पर। तो दोस्तों, हमने ये अपने स्टैंड के ऊपर कोचिया के सभी प्लांट लगा दिए हैं और ये कोचिया के प्लांट सभी हमारे सीड के द्वारा तैयार किए हुए हैं और हमने तैयार भी नहीं किए, बल्कि पिछले ईयर का जो प्लांट एक बचा था उसी से सीड झड़ गए थे और अपने आप ही उस पौधे के पास जो भी प्लांट रखे हुए थे उन्हीं पौधों में और ये सभी प्लांट ग्रो हो गए और और भी ढेरों प्लांट हैं जो कि हमने अलग करके नहीं लगाए हैं। कुछ पौधे तो हमने ये अलग अलग करके लगा दिए हैं क्योंकि दोस्तों गर्मियों में काफ़ी सारे जो है पॉट खाली हो जाते हैं क्योंकि विंटर सीज़न में तो फूलों की ढेरों वैरायटी आ जाती है, गर्मियों में भी आती है, लेकिन गर्मी के कारण हमारे प्लांट चल नहीं पाते हैं क्योंकि हमारे यहाँ गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा तेज़ गर्मी पड़ती है। तो दोस्तों आज हमने terrace Garden के ऊपर जो भी सब्जियों के प्लांट लगा रखे हैं या वाइन लगा रखी हैं तो दोस्तों आज हम उनका अपडेट देंगे और साथ ही साथ जो भी सब्जियाँ हमारे किचन गार्डन में रेडी हो रही हैं तो उनको भी आज हम आपके साथ हार्वेस्ट करेंगे। तो दोस्तों हमारे किचन गार्डन में देखते हैं कि कौन-कौन सी सब्जियाँ रेडी हो रही हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हैं ये टमाटर। तो टमाटर ये हमारे जो है अक्टूबर नवंबर से ही लगे हुए हैं और तभी से ही ये टमाटर दे रहे हैं और अब तो है ना शायद इनका जो टाइम होता है वो ख़त्म हो गया है, इसलिए इनके पेड़ भी सूख गए हैं, लेकिन टमाटर अभी भी ढेरों लगे हुए हैं। तो अब इनको हम हार्वेस्ट कर लेंगे, फिर इन पौधों को निकाल के गर्मियों की सब्जियों को इन जो ग्रो बैग है इनमें लगा देंगे। और ये भी हमारे लगे हुए हैं टमाटर। वैसे एक दो प्लांट तो अभी भी ग्रीन हैं, लेकिन करीब सभी सूख चुके हैं। और जो समर सीजन के टमाटर के प्लांट हैं उनकी ग्रोथ तो बढ़िया चल रही है, लेकिन ये सीजन का हिसाब होता है तो गर्मियों का के सीजन के होते हैं तो गर्मियों में ही चलते हैं और विंटर सीजन के होते हैं तो विंटर सीजन में ही बढ़िया से फ्रूटिंग करते हैं। लेकिन ये वाले प्लांट है ना हमने बाद में लगाए थे, तो ये बाद वाले प्लांट तो अभी ग्रीन हैं और टमाटर भी इनके बढ़िया हैं। और दोस्तों बिल्कुल ही ये चेरी टमाटर हैं और जब भी हम चेरी टमाटर तोड़ के लेके जाते हैं तो इनकी है ना हम चटनी बनाते हैं, क्योंकि इनकी चटनी बहुत बढ़िया बनती है, खट्टी खट्टी, क्योंकि ये ना काफ़ी टेस्टी होते हैं और जो नॉर्मल टमाटर होते हैं उनसे थोड़े से ज़्यादा खट्टे होते हैं।
और दोस्तों ये है हमारी ककड़ी। तो ककड़ी इस बार है ना अच्छे से नहीं आ रही, पता नहीं गर्मी ज़्यादा है इसलिए या फिर इस बार इनका सीड ख़राब है इसलिए। तो, तो इनकी है ना हाइट नहीं बढ़ रही है। और लास्ट ईयर हमने जो ककड़ियाँ लगाई थी वो काफ़ी लंबी लंबी हो गई थी, काफ़ी बढ़िया एकदम। और इस बार तो ककड़ियों का साइज़ ही बहुत छोटा आ रहा है। और एक दो दिन अगर इनको छोड़ देते हैं तो तभी है ना ये इस तरह की मोटी मोटी हो जाती हैं, लेकिन है ना इनकी हाइट कम बढ़ रही है इस बार। और ये लग रही है हरी मिर्ची। तो हरी मिर्ची को आज हम तोड़ लेते हैं और काफ़ी बढ़िया हो गई है मतलब काफ़ी अच्छे साइज़ की हो रही है हरी मिर्ची। और हरी मिर्ची के पौधे भी कई सारे लगे हुए हैं हमारे पास। ये तो इस साल के हैं और लास्ट ईयर के भी हमारे पास कई प्लांट लगे हुए हैं। और दोस्तों तो ये ना मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं है, नॉर्मल सी ही मिर्ची है। और जो छोटे साइज़ की रहती हैं तो वो काफ़ी तेज़ रहती हैं। और ये है हमारा लास्ट ईयर का पौधा, इसमें भी ये हरी मिर्ची रेडी हो गई हैं। और ये है छोटी छोटी मिर्ची आती हैं इसमें इस तरह की, और बिल्कुल बहुत तीखी होती हैं ये वाली मिर्ची। और इनको तो ना हम तोड़ भी नहीं पाए हैं, इसलिए ये लाल हो गई हैं। और नीचे भी काफ़ी और ज़्यादा हरी मिर्ची लगी हुई हैं। तो ये काफ़ी मतलब ज़्यादा बड़ा साइज़ नहीं होता है इनका, ये ऐसी ही छोटी छोटी रहती हैं, नहीं तोड़ते हैं तो इस तरह की रेड हो जाती हैं। और दोस्तों ये और हमारे ककड़ी के जो है वाइन लगी हुई है और इनमें भी ककड़ी आ रही हैं छोटे छोटे साइज़ की। तो ककड़ी तो काफ़ी आ रही हैं, ये एक तो ये रही और एक यहाँ आ रही है। तो प्लांट तो काफ़ी सही चल रहे हैं, लेकिन है ना इस बार का शायद सीड सही नहीं आया है, इसलिए इनकी जो है ककड़ी का साइज़ थोड़ा सा छोटा ही रह रहा है। और दोस्तों ये हैं हमारे लास्ट ईयर के बैंगन के पौधे, जो कि लगभग तीन सालों से लगे हुए हैं और इनमें फ्रूटिंग भी आती रहती है। और दोस्तों ये हैं हमारे लास्ट ईयर के जो है शिमला मिर्ची। तो शिमला मिर्ची के पौधे ना छोटे हैं तो इसलिए इनमें शिमला मिर्ची भी छोटी छोटी आ रही है और हमने नहीं तोड़ी तो ये है ना लाल हो गई है ये वाली शिमला मिर्ची। तो अब अब इनको तोड़ लेते हैं छोटी छोटी कोई, क्योंकि रेड हो जाएगी तो किसी काम की नहीं रहेगी, तो छोटी है तो कोई बात नहीं, इनको हम आज तोड़ लेते हैं। और भी लगी हुई हैं शिमला मिर्ची, तो यहाँ जैसे नहीं तोड़ी है तो ये टूट के ना अपने आप ही गिर गई है। और ये तीन चार पौधे सेल्फ सीडलिंग से ग्रो हुए हैं हरी मिर्ची के, और अब इनमें भी हरी मिर्ची आनी शुरू हो जाएगी कुछ ही दिनों में।
और दोस्तों, ये है आज की हमारी छोटी सी हार्वेस्ट। ये टमाटर हैं और कुछ हमने हरी मिर्ची को तोड़ा है, ककड़ी है और शिमला मिर्च है। तो ककड़ी और ये हरी मिर्ची का तो ऐसा है, जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है या फिर ये रेडी हो जाती हैं तो हम इनको तोड़ के ले जाते हैं, क्योंकि ककड़ी को एक दो दिन अगर ज़्यादा छोड़ देते हैं तो ये पक जाती है और फिर खाने में टेस्टी नहीं लगती है। तो दोस्तों, आपको हमारा किचन गार्डन और आज की हार्वेस्टिंग कैसी लगी है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।